नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है और आज का हमारा video how to fill online application pharmacist. Pharmacist का ऑनलाइन फॉर्म है वो किस तरह से भर पाएंगे, हम आपको इस वीडियो के माध्यम से फार्मासिस्ट के टोटल पोस्ट हैं वो है 1736, जिसमें से आप ऑनलाइन फॉर्म है वो किस तरह से अप्लाई कर पाएंगे। और फॉर्म स्टार्ट हुए थे 16 अगस्त 2018 को और बंद होंगे 15 सितंबर 2018 को, लास्ट डेट है। तो आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट कर सकते हैं 15 सितंबर 2019 तक। तो चलिए दोस्तों, हम आपको बताते हैं कि आप अपना फार्मासिस्ट का ऑनलाइन फॉर्म है वो किस तरह से भर पाएंगे। सबसे पहले आपने अगर फ़ोटो स्कैन नहीं किए, अपने सिग्नेचर हिंदी इंग्लिश में स्कैन नहीं किए हैं तो स्कैन कर लें। आपको अपना फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड करना होगा। और दोस्तों आपके पास है 10वीं के डाटा होने चाहिए, 12वीं के डाटा होने चाहिए और फार्मासिस्ट में जो भी आपने डिप्लोमा किया है या डी फार्मा या बी फार्मा जो भी किया है उसके डाटा आपके पास होने चाहिए। इतने सब कुछ होने के बाद में अब आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे। और आपके पास S S O I D और यूज़र I D और पासवर्ड होना ज़रूरी है। सबसे पहले आपको S S O dot Rajasthan dot G O V dot in पर साइन इन होना है। अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो अपना रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अगर आपने ऑलरेडी से रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो आप यहाँ पर अपनी लॉगिन आईडी डालकर, या फिर आप आईडी भूल गए हैं तो आप यहाँ से I forget my digital identity, यहाँ से आप S S O I D forget भी कर सकते हैं और पासवर्ड भी फॉरगेट कर सकते हैं। जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन लॉगिन आईडी डालेंगे, उसके बाद में पासवर्ड, उसके बाद में यहाँ पर जो नंबर दिए गए हैं ये आपको डालना है। उसके बाद में लॉगिन पर क्लिक करना है। होने के बाद में आपके सामने यहाँ पर बहुत सारे ऐप दिखाई देंगे। यहाँ पर आपको क्लिक करना है रिक्रूटमेंट पोर्टल। आपको क्लिक करना है रिक्रूटमेंट पोर्टल पर। जैसे ही आप रिक्रूटमेंट पोर्टल पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने रिक्रूटमेंट पोर्टल है वो ओपन हो जाएगा। रिक्रूटमेंट पोर्टल ओपन होने के बाद में यहाँ पर आपको डैशबोर्ड में my application, जो एप्लीकेशन आपने अप्लाई किए हैं वो है, और यहाँ पर नोटिफिकेशन, जो भी कोई नोटिफिकेशन है वो यहाँ पर है। और एक नया ऑप्शन दे दिया गया है यहाँ पर गेट एडमिट कार्ड। ये जो ऑप्शन था वो पहले नहीं था, सिर्फ यही थे माई रिक्रूटमेंट, होम, और ये अभी करंट में गेट एडमिट कार्ड का नया ऑप्शन दे दिया है। तो आप यहाँ से शायद तक आगे जो एडमिट कार्ड जारी होंगे उनका आप डायरेक्ट यहाँ से एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड कर पाएंगे। उसके बाद में ऑनगोइंग रिक्रूटमेंट। ऑनगोइंग रिक्रूटमेंट में करंट में दो एप्लीकेशन ऐसे हैं जो दो पोस्ट हैं जो ऑनलाइन फॉर्म चल रहे हैं, जैसे डायरेक्ट रिक्रूटमेंट और direct recruitment of pharmacist 2018। जैसे ही आप अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे तो ये पूछा गया है do you want to fetch data from candidate profile. दोस्तों अगर आप इसी प्रोफाइल से इसी स्टूडेंट का फॉर्म भर रहे हैं तो यस कीजिए, वरना नो कीजिए, क्योंकि जो डाटा है आपकी प्रोफाइल के वो अगर आप यस करते हैं तो इसी की प्रोफाइल से डाटा लिया जाएगा। अगर आप नो करते हैं तो आपको नए डाटा भरने होंगे, इसलिए अगर आप इसी प्रोफाइल का स्टूडेंट है तो यस कीजिए, वरना अगर दूसरा स्टूडेंट है कोई तो नो कीजिए। उसके बाद में आता है सेलेक्ट पोस्ट। जैसे ही आप यस पर क्लिक करेंगे, यस पर क्लिक करने के बाद में हमारे सामने जो पेज ओपन होगा सेलेक्ट पोस्ट, यहाँ पर ऑप्शन आ गया सेलेक्ट पोस्ट, यहाँ पर पोस्ट आ गई फार्मासिस्ट। तो आप यहाँ से पोस्ट है आपको सिलेक्ट करनी होगी। आप यहाँ पर फार्मासिस्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो हमारे सामने बेसिक डिटेल ओपन हो जाएगी। बेसिक डिटेल में आवेदक का नाम, पिता का नाम, माता का नाम, लिंग, जन्मतिथि, आयु, श्रेणी और विकलांग की श्रेणी अगर है तो यस कीजिए। उसके बाद में आपका धर्म, वैवाहिक स्थिति, अगर आप मैरिड करते हैं तो आपको जीवन साथी का नाम है वो यहाँ पर टाइप करना होगा। और उसके उसके बाद में आता है अप्लाई फॉर के लिए आवेदन। क्या आप राजस्थान के अनुसूचित क्षेत्र से संबंधित हैं? अगर हैं तो यस कीजिए, वरना नो। उसके बाद में पत्राचार का पता, उसके बाद में आपका स्थायी पता, अगर दोनों सेम है तो यहाँ पर क्लिक कीजिए सेम एज अबव। आप अपना एड्रेस है फुल एड्रेस टाइप करना आपको, गांव, तहसील, पोस्ट जो भी है। बेसिक डिटेल भरने के बाद में उसके बाद में आता है पर्सनल डिटेल, अधिवास विवरण, आपको डोमिसाइल डिटेल है वो यहाँ पर आपको भरनी होगी। राष्ट्रीयता, आपका गृह राज्य कौन सा है और आपका गृह जिला कौन सा है, गृह ब्लॉक कौन सा है, विलेज, सभी डाटा भरने के बाद में यहाँ पर जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है registration in pharmacy, registration in Rajasthan pharmacy council. तो आपका रजिस्ट्रेशन है वो फार्मेसी काउंसिल में होना ज़रूरी है। अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया तो पहले रजिस्ट्रेशन आपको करवा लेना चाहिए था। आपका रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है फार्मेसी काउंसिल में। तो आपके रजिस्ट्रेशन नंबर और यहाँ पर आपका पंजीकरण का दिनांक, आपको आपने कौन सी डेट में यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करवाया वो डेट यहाँ पर आपको टाइप करनी होगी। तो रजिस्ट्रेशन इन राजस्थान फार्मासिस्ट, मैं यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए सभी जो डाटा भर रहा हूँ वो सभी एग्जाम्पल के लिए भर रहा हूँ। दोस्तों आपको अपना जो डाटा है वही भरें, मैं यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए डाटा यहाँ पर भर रहा हूँ, इसलिए आप अपना डाटा है वो सही सही भरें।
और उसके बाद में आता है, क्या आप भूतपूर्व सैनिक हैं? हैं तो यस कीजिए, वरना नो। क्या आप उत्कृष्ट खेल व्यक्ति हैं? हैं तो यस कीजिए, वरना नो। क्या आप एनसीसी कैंडिडेट प्रशिक्षक हैं? हैं तो यस कीजिए, वरना नो। क्या आप भूतपूर्व कैदी हैं? नो। मौजूदा राज्य सरकार के कर्मचारी स्थायी, अगर आप अपनी गवर्नमेंट में, अपने राज्य सरकार में अगर आप स्थायी कर्मचारी हैं तो यस कीजिए, वरना नो। और मेन पॉइंट है एक ये भी है यहाँ पर, क्या आपकी पारिवारिक आय ढाई लाख रुपए से कम है? दोस्तों अगर आप यस सेलेक्ट करते हैं तो आपको अपना जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय आपको अपना इनकम सर्टिफिकेट है अपने माता पिता का, वो यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय जमा करवाना होगा। अगर आप नो सेलेक्ट करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप यस सेलेक्ट करते हैं तो आपको है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय इनकम सर्टिफिकेट है वो जमा करवाना होगा। इसलिए अगर आपकी ढाई लाख से कम है तो यस कीजिए, वरना इसे नो सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद में नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद में हमारे सामने जो पेज ओपन होगा वो होगा qualification detail, qualification and experience. Main point है दोस्तों, यहाँ पर आपको अपने जो क्वालिफिकेशन के डाटा है वो आपको ध्यानपूर्वक भरना है। यहाँ पर शैक्षणिक योग्यता में यहाँ पर रेड लाइन में दिया गया है, इसमें दिया गया है कि आपको जो डाटा भरने हैं वो सही सही भरने हैं। अगर किसी प्रकार से अगर सामने वाले डिपार्टमेंट को, फार्मेसी जो डिपार्टमेंट है उनके द्वारा अगर डाटा नहीं पहुंचते हैं आपके द्वारा उनके पास, तो आपसे कभी भी मंगवाए जा सकते हैं फोटोकॉपी प्रिंट की वे फॉर्म। तो इसलिए आपको अपने डाटा है वो सही भरना है और आपको फोटोकॉपी अपने पास रखनी है इस फॉर्म के। यहाँ पर सेकेंडरी या सेकेंडरी के बराबर जो भी आपने कोर्स किया उसका सब्जेक्ट समूह का नाम। एक बार हम आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन बता देते हैं कि इसके लिए क्या-क्या क्वालिफिकेशन होना ज़रूरी है। सबसे पहले हम बात करते हैं, यहाँ पर हमने नोटिफिकेशन है वो डाउनलोड कर लिया है। तो हम देखेंगे गैर अनुसूचित क्षेत्र की है 1538 और अनुसूचित क्षेत्र की है एक सौ उनचालीस। और दोस्तों अगर आप यस सेलेक्ट करते हैं, ढाई लाख रुपए से कम इनकम आपकी अगर है, अगर आप यस सेलेक्ट करते हैं तो आपके ढाई सौ रुपये लगेंगे, अन्यथा आपके चार सौ साढ़े चार सौ रुपये लगेंगे। अब हम चेक करते हैं पात्रता एवं शैक्षणिक योग्यता। Diploma in pharmacy and registered pharmacist in Rajasthan pharmacy council. आपका डिप्लोमा होना चाहिए फार्मेसी का और वो फार्मेसी काउंसिल में रजिस्टर्ड होना चाहिए। दो नंबर पॉइंट है working knowledge of Hindi written in Devanagari script and knowledge of Rajasthan culture. तो आपको हिंदी देवनागरी में लिखना आना चाहिए और राजस्थान कल्चर के बारे में आपको पता होना चाहिए। और जो स्टूडेंट फाइनल ईयर में है डिप्लोमा इन फार्मेसी या फिर बैचलर ऑफ फार्मेसी में, तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले हम दसवीं के सब्जेक्ट लिखेंगे। दसवीं का ऑल सब्जेक्ट होता है। मैं जो यहाँ पर डाटा भर रहा हूँ वो सभी डाटा एक एग्जाम्पल के लिए भर रहा हूँ। दोस्तों आपको अपना ही डाटा यहाँ पर भरना है। आपके बोर्ड का नाम लिखना, आपका रोल नंबर, उसके बाद में परसेंटेज और कौन सी ईयर में आपने दसवीं पास की वो ईयर यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। आपका जो रिजल्ट है वो परसेंटेज सीजीपीए होता ही नहीं है, आपका परसेंटेज ही होता है। तो यहाँ पर आपके प्रतिशत में आपके परसेंटेज लिखना है, टोटल कितने परसेंटेज है। उसके बाद में सीनियर सेकेंडरी, सीनियर सेकेंडरी या सीनियर सेकेंडरी के बराबर जो भी आपने कोर्स किया है उसका सब्जेक्ट लिखना आपको, कॉमर्स, साइंस, आर्ट जो भी है। उसके बाद में आपके बोर्ड का नाम लिखना है, जैसे आपने कौन से बोर्ड से बारहवीं की है या यूनिवर्सिटी से की है। यहाँ पर आपके बोर्ड का नाम और उसके बाद में आपके रोल नंबर, बारहवीं के जो रोल नंबर है वही आपको यहाँ पर टाइप करना है। और उसके बाद में परिणाम, परिणाम में आप परसेंटेज सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में आपने कौन सी ईयर में बारहवीं पास की वो ईयर सेलेक्ट करना है। उसके बाद में आपके बारहवीं के कितने नंबर हैं, परसेंटेज हैं आपके, वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है, भरना है। यहाँ पर आपको टाइप करना है, चाहे आपका पॉइंटों में हो, पॉइंटों में टाइप करना है। उसके बाद में है diploma in pharmacy, D pharma. यहाँ पर आपका डिप्लोमा इन फार्मेसी का क्या सब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट यहाँ पर आपको टाइप करना है। जैसे मैं एग्जांपल के लिए यहाँ पर फार्मेसी सेलेक्ट कर रहा हूँ। आपका जो भी सब्जेक्ट है डिप्लोमा के अंदर वो सब्जेक्ट यहाँ पर सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद में आपके बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम है, मैं एग्जांपल के लिए यहाँ पर M G S U Bikaner select कर रहा हूँ। आप उसके बाद में आपके डिप्लोमा इन फार्मेसी के रोल नंबर और डिप्लोमा इन फार्मेसी के सी जी पी ए या ग्रेड पे या परसेंटेज, अगर आपने रिजल्ट नहीं है अगर डिप्लोमा फार्मेसी का तो आप यहाँ पर रिजल्ट अवेटेड या फिर अपेयरिंग है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। तो आपको परसेंटेज नहीं भरने होंगे, आपको ईयर सेलेक्ट करना होगा कि आपका कब तक क्लियर हो जाएगा। तो आप यहाँ पर 2018 सेलेक्ट कर सकते हैं।
और अगर आप रिजल्ट अवेटेड या फिर अपेयरिंग सेलेक्ट नहीं करते हैं, अगर आपने क्लियर कर लिया है डिप्लोमा तो आप परसेंटेज, सीजीपीए ये ग्रेड सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर परसेंटेज सेलेक्ट कर रहा हूँ। आपका जो भी है सीजीपीए ग्रेड है वो सेलेक्ट करें। मैं ये जो डाटा भर रहा हूँ वो सभी एक एग्जाम्पल के रूप में भर रहा हूँ। तो उसके बाद में आपका डिप्लोमा कौन सी ईयर में आपने पास किया वो ईयर यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद में परसेंटेज प्रतिशत है वो यहाँ पर आपको टाइप करने हैं। उसके बाद में आता है bachelor of pharmacy B pharma. ऊपर वाला हो गया डी फार्मा और ये हो गया B pharma, bachelor of pharmacy. तो बैचलर ऑफ फार्मेसी में आपका क्या सब्जेक्ट रहा है, अगर आपने क्लियर किया है तो यहाँ पर आपका सब्जेक्ट है जो भी है, मैं यहाँ पर फार्मेसी सेलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद में आपके बोर्ड यूनिवर्सिटी का नाम है वो टाइप करना है। उसके बाद में आपके रोल नंबर, आपके जो बी फार्मा के रोल नंबर है वो टाइप करना है। उसके बाद में रिजल्ट परिणाम है, अगर आप रिजल्ट अवेटेड सेलेक्ट करते हैं तो आपको परसेंटेज नहीं भरना होगा। अगर आप फाइनल ईयर में हैं या फिर आपने एडमिशन ले लिया है तो आप यहाँ पर रिजल्ट अवेटेड सेलेक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों आपको कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करना है। यहाँ पर साफ साफ लिखा गया do not upload any documents. उसके बाद में आता है एक्सपीरियंस। अगर आपको किसी भी state government, national rural health, medical relief social और मुख्यमंत्री बीपीएल, एआईडीएस कंट्रोल सोसाइटी, इसमें आपको कोई भी एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ से अपना एक्सपीरियंस है वो टाइप कर सकते हैं कि आपको कहाँ से कहाँ तक है और कितने महीने वर्ष या आपने सेवाएं दी हैं और नियोक्ता का नाम और रोजगार का प्रकार। रोजगार का प्रकार आप देखेंगे तो ad hoc, contract basic, internship, other, regular, जो भी है प्राइवेट, वो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में योजना का नाम, उसके बाद में आपका पद क्या था और आपको कोई भी डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड नहीं करना है। उसके बाद में आपको क्लिक, उसके बाद में आप एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिटेल भरने के बाद में आपको क्लिक करना है नेक्स्ट। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ओपन होगा आइडेंटिफिकेशन एंड इनक्लोजर। दोस्तों आपको यहाँ पर अपना फोटो, क्लियर फोटो होना चाहिए। मिनिमम साइज आपकी रहेगी 50 के बी और मैक्सिमम साइज रहेगी 50 के, मिनिमम साइज रहेगी 50 के बी और मैक्सिमम साइज रहेगी 100 के बी। सिग्नेचर इन हिंदी, यहाँ पर सिग्नेचर हिंदी में करना अनिवार्य है।
मिनिमम साइज 20 के बी और मैक्सिमम साइज है वो 50 के बी। दूसरा यहाँ पर सिग्नेचर दिया गया है, उसमें आप अपनी लोकल भाषा के अनुसार भी साइन कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि आपको साइन है इंग्लिश में ही करना चाहिए। एक साइन है वो हिंदी में करें, दूसरा साइन है वो इंग्लिश में करें। और जैसे ही आप यहाँ पर अपना फोटो और सिग्नेचर इन हिंदी और सिग्नेचर है वो इंग्लिश में अपलोड कर देंगे तो उसके यहाँ पर आपको अपना body mark black mole on chest, black mole on chest मैं यहाँ पर एग्जांपल के लिए सेलेक्ट कर रहा हूँ। ब्लैक मॉल ऑन चेस्ट, आपका जो भी शरीर का कोई अच्छा सा निशान है वो टाइप कर दें। उसके बाद में आप सिग्नेचर इन हिंदी में सेलेक्ट करने के बाद में आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। दोस्तों मैं यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए सेलेक्ट किया सब कुछ, signature in Hindi, signature English, सब कुछ अपलोड हो गया। उसके बाद में नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने हमारा जो एप्लीकेशन है वो प्रीव्यू हो जाएगा। आप इस एप्लीकेशन को दोबारा से चेक कर लें कि कहीं आपने कोई गलती तो नहीं की है। अगर आप इसी टाइम अगर अपडेट करना चाहे तो यहाँ से अपडेट कर सकते हैं, उसके बाद में अपडेट नहीं हो पाएगा। और अगर आपका सही है तो आपको क्लिक करना है pay fee, do you want to pay fee, okay. मैं यहाँ से पेमेंट करना चाहता हूँ। तो दोबारा से आप अपनी एप्लीकेशन फॉर्म की डिटेल है वो चेक कर सकते हैं, अपना जो खुद का बेसिक डिटेल है वो चेक कर सकते हैं। उसके बाद में पे फी पर आपको दोबारा से क्लिक करना है। तो यहाँ पर पूछा गया एक बार दोबारा से कि if you want to pay click okay yes. आपको जब भी आप पेमेंट करें आपको रिफ्रेश नहीं करना है, बैक का बटन नहीं दबाना है। उसके बाद में पे फी पर क्लिक करने के बाद में हमारे सामने जो ओपन होगा वो पेमेंट करने का ऑप्शन ओपन होगा। यहाँ पर नेट बैंकिंग, यहाँ पर आपको टोटल पैसे देने होंगे दो सौ छिहत्तर रुपये। अगर आप ओबीसी से हैं और अगर आपने ढाई लाख रुपए से कम इनकम सेलेक्ट की है, यस किया है, तो आपको दो सौ छिहत्तर रुपये देने होंगे। यहाँ पर आप Oriental PNB, ICICI, UBI, HDFC, Vijay bank, SBI, bank of Baroda, central bank of India, इतने बैंक से आप नेट बैंकिंग कर सकते हैं। उसके बाद में आप अगर चाहें तो यहाँ से दो ऐप दिए गए हैं, एयर पे पेमेंट गेटवे और EBS powered by इंजीनिको। और उसके बाद में अगर आप यूपीआई से पेमेंट करना चाहें तो आप आर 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 पी पी से यूपीआई से पेमेंट कर सकते हैं। नेट बैंकिंग में एग्जांपल के लिए यहाँ पर Oriental Bank of Commerce select कर रहा हूँ। आपकी जो भी बैंक है वो सिलेक्ट कर लें। उसके बाद में आपको क्लिक करना है पे फी पर। जैसे ही आप पे फी पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यूज़र आईडी और पासवर्ड लगाना है। उसके बाद में पेमेंट कर देना है। यहाँ पर आपको यूज़र आईडी पर्सनल बैंकिंग है, यूज़र आईडी और पासवर्ड लगाने के बाद में यूज़र आईडी लगाना है पहले, सबसे पहले, उसके बाद में लॉगिन करना है। जैसे लॉगिन कर देंगे तो उसके बाद में आपसे पासवर्ड पूछा जाएगा, वो पासवर्ड आप यहाँ से टाइप करना आपके पासवर्ड। उसके बाद में लॉगिन पर क्लिक करना है। उसके बाद में आपके पास एक ओटीपी आएगा, उसे वेरीफाई करना है कि हाँ यही है मेरा अकाउंट है। उसके बाद में आपका पेमेंट है वो सक्सेसफुल हो जाएगा और आपका फॉर्म है वो भरा जाएगा। आप इस एप्लीकेशन को प्रिंट कर लें। और दोस्तों ये तो था आज का हमारा वीडियो फार्मासिस्ट का आप ऑनलाइन फॉर्म है वो किस तरह से अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट कर दें, हमारी तरफ से आपको तुरंत रिप्लाई किया जाएगा। और दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबा दे ताकि एजुकेशन से रिलेटेड वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे और इस वीडियो को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। Thanks for watching. आपका दिन शुभ हो।